करदातियों मेरा नाम योगेश कुमार और ओन्लाइन भास्टर टीवी देखने वारे सभी दर्श्टों को मेरी तरफ दुरूई बहुत धनी जड़ी रामरा मेरी सबी से यह अपील है कि शान्ती कायम करें और कानुम रस्ता में बनाने में मदद करें आपस में कोई टक्राव ना करें आपस में बाईचारा बढ़ाने का प्यास करें नमस्कार साथियो जो आज नू मेवात में हो रहा है मानेसर और गुडगावा में हो रहा है जिस प्रकार की हिंसा की खबरे आ रही है जिस प्रकार की आगजनी की खबरे आ रही है लोगों के गायल होने की खबरे आ रही है पहली बार हर्याना के हितिहास में धार्मिक टक्र गटना हुई है ये अपने आप में भयावय है हर्याना की आत्मा को छलनी करने वाले हर्द्य विदारक द्रिशे देखने को आई हैं और गुर्गावा जैसी मिलीनियम सिटी उसका रास्ता बंद होने की तथा कथित खबरें और जादा चिंता जनक हैं क्योंकि पूरी दुनिय की सारी इंडस्ट्रीज गुर्गावा मानेसर के इलाके में हैं और ये देश के उद्योग का पहिया है इन सब के लिए भाजप्पा जजपा की सरकार जुम्मेवार है खुद मुख्यमंत्री शिरी मनोरलाल खटर जुम्मेवार है जो कानून विवस्ता पर काबू नहीं कर पा रहे या जान बूझ कर कानून विवस्ता को तोड़ने की इजाज़त दी जा रही है मैं अपील करता हूँ भारती राष्ट्रिय कॉंग्रिस की ओर से दोनों पक्षों को के हिंसा किसी चीज़ का सोलूशन नहीं हिंसा करने वाले तत्वों के खिलाफ वो किसी भी धर्म या जाती से हो कड़ी कारवाई हो खुद मुख्यमंत्री शिरी मनोरलाल खटर को पूरे मामले का संध्यान लेकर आगे आकर सभी पक्षों को वारतालाब के लिए बुलाया जाना चाहिए और जो व्यक्ति हिंसा के अंदर शामिल पाया जाए उसके खिलाफ कड़ी कारवाही करनी चाहिए मुख्यमंत्री खटर साब हाथ से हाथ धरे बेटे हैं जब से भारतिये जंता पार्टी आई है जजप्पा की सरकार आई है बाजप्पा जजप्पा की सेयुक्त सरकार आई है कभी जाती के आधार पर कभी धरम के आधार पर एक शांती प्रिये प्रांत हरियाना जिसमें और धार्मिक दंगे नहीं हुए पहली बार पहले जाती है और अब धार्मिक दंगे हो रहे हैं। साथ लगता केंद्रिय राजदानी दिल्ली है अगर यहीं कानून व्यवस्ता मेंटेन नहीं हो कर पाएगी भाजप्पा जच्पा तो कहां कर पाएगी। इसलिए हर्याना के लोगों और अमन्चैन के लिए मैं अपील करता हूं सब साथियों को शांती बनाए रखें और स्क्राइब करें और धन्यवाद बसाती है